Hello Everyone, इस वीडियो में देखेंगे रिजिनी का important question, सभी question important और selected question लिएगे हैं, तो चलिए देखते हैं, first question वाला question ने दिएगे विकलपों में से लुप संख्यां ग्याद किजिए, question mark देखें यहाँ इसका मतलब 42 और 38 को क्या करें, जो 104 आ जाए यहाँ से ध्यान से देखें, अगर 42 को 2 गुना कर लेते हैं, और 38 को 2 से भाग दे देंगे, कितना आ जागा? 19 और इसमें से 1 जोड लेंगे, यह आ जागा 20 और इसको 2 गुना कर लेंगे, कितना आ जागा? 84 पलस 20 जोड लेंगे, कितना आ जागा? 104 यहां भी वही करेंगे 36 को 2 गुना करेंगे कितना जागा 72 और इसको 2 से भाग दे देंगे पलस 1 करेंगे तो 26 आ जागा 26, 27, 36 दुना 72 पलस 27 यहां पे जोड़ेंगे 72 पलस 27 72 पलस 27 कितना जागा 99 यहां पे देखिए 99 है आगे वही करेंगे 38 को 2 गुना करेंगे 16 को 2 से भाग दे देंगे और पलस 1 कर लेंगे तो यहां से देखे आगे क्या करना को 38 दुना कितना हो जागा 38 दुना हो जागा 76 और यह 8 हो जागा भाग देंगे तो 1 जोड़ेंगे तो 9 हो जागा तो यहां पर 9 लिखेंगे 86 पलस 9 जोड़ लेंगे कितना आ जागा 85 85 देखेंगे option number A में है option number A सई answer है ये सब exam में question पूछे गया है वहीं से question लिया गया है तो ये सब ही question क्या है important है most important question है तो चलिए देखते हैं अगला question क्या दिया गया है अगला question देखते हैं next question है अगला question है कुछ समिकरन एक निस्चित्व वस्था के अधार पर हल किये गये हैं उसके बाद बोल रहा है कि उसी अधार पर बिना हल किये हुए समिकरन का सही उत्तर गयात किये इसका मतलब यहां पे 41, 24 और 34 को क्या करे जो 207 आ जाए अगर यहां पे देखे यहां पे कुछ भी देगा symbol यहां पे नहीं देखना अपने मन से यहां पे reasoning में symbol लखना पड़ता है तो यहां पे minus के जगा अगर plus कर लेते हैं और plus के जगा plus ही रने देंगे तो यहां देखे 41, 27, 34 इसको जोड़ लेंगे कितना आ जागा यह? 102 हो जागा तो 102 को ही उल्टा करके लिख देंगे तो 201 हो जागा 201 हो जागा तो यहां पे दिया गया है तो आगे भी इसी तरह से solve करेंगे कैसे? यहां कितना दिया गया? 19, 63, 48 तो यहां पे मैना से 30 को पलस कर लेंगे 19, 63 जोड़ेंगे 19, 63, 48 तो यहां से कितना आ जागा? 130 हो जागा और 130 को उल्टा के लिखेंगे तो 0, 3, 1 यहां पे लिखा गया है आगे भी यहां पे उसी तरह से solve करना 51, 53, 5 को जोड़ लेंगे 51 पलस 35 पलस 63 को जोड़ लेंगे कितना जागा? 149 तो इसको उल्टा के लिखेंगे 9, 4, 1 941 किस ओप्षन में है? ओप्षन नम्मर A में है ओप्षन नम्मर A सही इंसर है Next question देखते हैं नीचे दीगे परश्न का सही वेनारेख बताएं परवंद, मजदूर संग और कामगार तो कामगार क्या होता है? मजदूर संग के अंतर गता आता और परवंधक क्या होता है? अलग होता है तो कैसे बनाएंगे इसका वेन्डाग्राम? ये कामगार और मजदूर संग तो यह मजदूर संके अंदर हो जागा कामगार और इसका परवंधक कालग हो जागा तो अलग तो देखिए ऐसा option A में है option number A सही answer है next question देखते हैं अगला question क्या दिया गया है दिये गए विकल्पों में से समंदित संख्या को चुनिए कैसे बता सकते हैं ध्यान से question को देखना है important question है और ध्यान से समझना है 8 को क्या करे जो 9 हो जाए और 56 को क्या करे यहाँ पर question mark है तो कैसे बनाना है ध्यान से समझे अगर यहाँ पर देखिए 8 में एक घटा लेते हैं तो कितना आ जागा 7 और 7 को 8 से multiply कर लेंगे कितना आ जागा 56 तो आगे भी उसे तरह से solve करना है यहाँ से क्या करेंगे 8 में एक घटा लेते हैं इसमें एक घटा एंगे तो 7 आ जागा तो multiply 7 से कर लेंगे 56 तो 9 में भी एक घटा लेंगे कितना जागा 8 और 8 से multiply कर लेंगे कितना आ जागा नोठे 72 72 देखे option number B में है option number B सही answer है next question देखते हैं अगला question क्या दिया गया है इसका answer कौन साव जागा 72 अगला question देखते हैं अगला question है यदी 4 गुना 9 बरावर 25 7 गुना 4 बरावर 30 तो 9 गुना 4 question mark दिया है तो देखे यहाँ पर 25 इसको कैसे ला सकते हैं अगर यहाँ पर 4 का स्कार कर लेंगे 16 आ जागा और इसमें 9 जोड़ेंगे तो 20 आ जागा यहाँ भी वही करेंगे 49 7 का स्कार कर लेंगे तो 49 और यह 4 को जोड़ेंगे तो 30 पन आ जागा यहाँ पर 9 9.81 पलस चार कितना आ जागा 85 85 देखे किस उप्षन में है उप्षन नमर सी में उप्षन नमर सी सही अंसर है नेक्स्ट कोशन देखते हैं देखे ये कोशन मुस्ट इंपोर्टेंट कोशन है अगला कोशन देखे क्या दिया गया इसमें बहुत सारा तरीका बताएंगे और सबसे देखे किसी घड़ी में 8 बच कर 50 मिनट हो रहे हो तो इस सित्थी में घंटे और मिनट किसी के बीच कोन का माब क्या होगा तो देखे यहां पर सबसे पहले क्या करेंगे आपको यहां पर दो घड़ी पहले बना के दिखा देते हैं सबसे पहले यहां पे 12 बजेगा यहां 6 बजेगा यहां 3 बजेगा और यहां कितना बजेगा 9 तो यहां पे अगर यह बज जाएगा तो यह कितना डिगरी का हो जाएगा 90 डिगरी का तो 3 गंटा में 90 डिगरी तो एक गंटा में कितना डिगरी हो जाएगा यह गंटा में 30 आगे कैसे बनाएंगे अगर यहाँ पे घड़ी का सुई बना लाते हैं यह 12, यह 6, यह 3 और यह 9 तो यहाँ कितना बज़ रहा आठ बच कर 50 मिनट तो पहले इसको रख लेते हैं यहाँ पे 10 बच जाएगा और यह 11 तो 50 मिनट वाला यहाँ जागा और घड़ी का सुई 8 बच कर तो इस जगह आएगा यहाँ पे 8 बच कर 50 मिनट तो यह दोनों के बीच का दूरी निकालना है तो एक घंटे में कितना डिग्री हो जाता है एक घंटे में 30 डिग्री तो 60 मिनट 60 मिनिट में कितना हो जागा 30 डिगरी तो यहां लिख सकते हैं 60 मिनिट में 30 डिगरी तो 50 मिनिट में कितना डिगरी तो पहले 1 मिनिट का निकालेंगे तो 1 मिनिट का कितना हो जागा 1 मिनिट में half तो 50 मिनिट में 50 से multiply कर लेंगे तो यह कितना आजागा पचीस आजागा तो इसका एंसर कौन सा आजागा पचीस नहीं आएगा यहां पर पचीस यह आया क्या मिनाट का तो यहां क्या करना होगा 60 में 60 में 25 घटा लेंगे कितना आजागा 35 तो 35 देखिए option number D में option number D सही एंसर है इसके लिए और तरीका है फर्मूला से बना सकते हैं इसका क्या होता है यहां पर लिख सकते हैं कि 30 H माइनस 11 बटे 2 M, M का मतलब हो जाता है मिनट और H का मतलब हो जाता है घंटा तो देखिए 30 घंटा यहां पर 30 और बजा कितना 8 बच कर तो यहां लिखेंगे 8 माइनस यह जो सिंबॉल है मोड का अगर माइनस में आएगा तो वह पलस में ही इंसर माना जाएगा तो यह H है 11 बटे 2 और M जो है यह मिनट का है तो कितना है या पचास मिनट 24 आ गया इसको कटा लेंगे कितना जागा 25 तो यहांपे multiply भी कर सकते हैं और 11 से multiplier करने का भी trick सोड वीडियो में भी बता चुके हैं असानी से 11 से multiply कर सकते हैं तो देखिए यहांपे कितना जागा 5 जागा और यह 527 और यह कितना जागा 2 275 आ गया 275 में 240 घट जाएगा कितना जागा माइनस 35 यहां पर आएगा तो यह मोड है तो एंसर आ जागा 35 यह एंसर आ गया 35 डिग्री ओप्सन नमबर डी और भी तरीका इसमें बताते हैं देखें यहां पर 8 बचकर यह बड़ा तरीका है यहां पर लिखा 8 बचकर 50 मिनट तो इस जगह लिखना 8 बचकर 50 मिनट पलस में लिखेंगे 50 को 60 से भाग देंगे और इधर लिखेंगे मिनट का तो मिनट कितना है 50 मिनट है तो यहां पर एक मिनट में कितना डिग्री हो रहा था 6 डिग्री एक मिनट में 6 डिग्री तो यहां स छेपंचे तीस तो यहां पे पहले यहां पे शॉल्प कर लेंगे इसको कटा लेंगे तो अब अच्छा कड़ तालीस 5 तीरपन आ जाएगा बटे छे और इसको मल्टिप्ला की से करना होगा तीस से 65 तीरपन गुना पांच कर लेंगे कितना जागा 265 में 300 घटा लेंगे तो इंसर कितना जागा 35 जागा जो बड़ा होगा उसमें इसमें घटाना है तो इंसर आजागा ऑप्शन नमर डी जो भी तरीका अच्छा लगे सभी तरीका इसमें बता दिये दी इस रंखला में अगला संख्या क्या होगा देखे क्या दिया गया है चार आठ एगारह वाईस और पचीस कोस्टन मारक कैसे बनाना है धियान से देखे अगर यहां पे दो गुना करते हैं तो आठ होता है प्छिस तीन कर लेंगे तो इयारा हो जागा फिर गए तो 25 आजागा तो फिर 25 गुनाद 2 करना होगा 25 गुना कितना आजागा 50 50 देखिए कि सुप्सन में option नम्मर B में option नमर B सही एंसर है next question देखते हैं अगला question क्या दिया गया है अगला question भी most important है दीग इस रिंखला में गलत संख्या गयात किजिए इसमें गलत संख्या बताना है कैसे बता सकते हैं यहां पर अंतर पहले देखिए कितने का यह तीन का अंतर आगे कितने अंतर का है छे का और यहां से अंतर कितना आना चाहिए बारा आना चाहिए लेकिन यहां अंत भी अंतर आना चाहिए, 6 दुना, 12 दुना, 24, तो यहां 24 जोडने के बाद, 66 आ रहा है, तो गलत संख्या कौन हो जाएगा, 41 हो जाएगा, इसके जगह 42 हो जाएगा, तो option number D, सही इंसर है, गलत संख्या पूचा है, तो option number D, सही इंसर है, 41 के जगह 42 होना चाहिए Next question देखते हैं एक पासे के नीचे दी गई दो भिन सकलों को ग्यात करे सफेद के फीचे कौन सा रंग होगा तो सबसे पहले सफेद इसमें खोजना है कहां के इस जगह है अब अन दो पासे पे कौन कौन सा है लाल और पीला है दूसरे में देखना है लाल और पीला है तो आजानी से बन जागा लाल और पीला है तो यही अंसर आ जागा इसका विप्रित कौन सा हो जागा नीला हो जागा नीला option नमर A में है option नमर A से ही answer है Next question देखते हैं दिये गे विकल्पाँ में से विसम योग्म चुनिये यहाँ पे विसम योग्म बताना है कैसे बना सकते हैं देखे द्यान से अगर यहाँ पे 81 जो है यह यहाँ से इसको क्या कर सकते हैं 9 का square कर लेंगे 9 का square करेंगे तो यह नहीं होगा आगे भी अगर यहाँ पे आठ एक नो कर लेते हैं आठ एक नो कर लेंगे तो ये भी नहीं होगा तो इसको कैसे बनाना है देखी 81 जो है ये अगर 9 से भाग देंगे तो क्या हो जागा ये पूरा पूरा कट जागा और 42 को भी 2 से भाग देंगे तो ये ये भी कट जाएगा 24 को भी 6 से भाग देंगे तो ये भी कट जाएगा 17 को, 54 को 17 से भाग देंगे तो नहीं कटेगा इंसर कौन सा हो जाएगा? Option number D, यहीं भी सम होगा देखिए सभी कट रहा है लेकिन ये D वाला नहीं कट रहा है तो इंसर option D से ही answer हो जाएगा next question देखते हैं नीचे देगे प्रश्णी में लूप्त संख्या ग्यात किजिए 17, 11, 19 question mark यहाँ पर है इसका मतलब क्या ये 11 और 13 को क्या करे जो 4 आ जाए तो देखे क्या कर सकते हैं दोनों तरफ से सोच सकते हैं अगर यहाँ पर क्या कर सकते हैं यहाँ पर 17 और 12 का अंतर करेंगे कितना जगा पांच और 5 का स्क्राइब कर लेंगे कितना जगा नाइन नो नो देखिया उप्षन नमर ए में है उप्षन नमर ए सही एंसर है चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो लाइक से सब्सक्राइब जरू किजिएगा मिलते करें वीडियो में तब तक के लिए जाएंगे